नमस्कार दोस्तों, अल्ल टाइम ब्लागबस्ट और लोडिंग पॉर शारुखान फैन्स शारुखान एन हिरानी की सोसल इमिग्रेशन ड्रामा फिल्म की उपर हिरानी ने एक ऐसे बयान दिया है जिसको सुनने के पात इसार के फैन्स बहुती साधा खुश और एक्साइटेट हो चुकें इस फिल्म के लिए ऐसे हिरानी को बॉलियोट की नंबर वन डिरेक्टर और इंडियन सिनमा की सबसे बड़ी डिरेक्टर नहीं बताया जा रहा है हिरानी एक ऐसे प्योरिस्टिक और ओरिजिनल कॉंटेंट क्रियेटर है इंडियन सिनमा की जिसकी आज पार अभी कोई डिरेक्टर नहीं है राजकुमार हिरानी जी ने शारुखान की साथ उनकी फिल्म को लेके एक बड़ा वायान दिये है सबसे पहले उन्होंने क्या कहा आपको सुना देता हूँ मतलब उन्होंने बताने की कोशिश किये है कि जब स्क्रिप्ट की फर्स्था बहुत ही भैतरीन हो तो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाते हैं क्लाइमेक्स उत्से भी ज़्यादा भैतरीन करना क्योंकि अगर फर्स्था जितने भी बैतर हो सेकेंड हाथ या फिर क्लाइमेक्स अगर अच्छा उतनी लेवल पे नहीं हुआ तो फूरी फिल्म बेकार चाह सकते हैं लाइक जीरो और इसे लिए वह जादा से जादा टाइम ले रहे हैं जितनी जरूरत उतनी टाइम ले रहे हैं पर्फेक्ट क्लाइमेक्स के लिए साथे साथ राजकुमार इनानी ने कहा तफास्था आप आप माई नेक्स प्लिंट विप एसार के इस बेटर देन और वर्क्स आई हव ड़न तो ऑफ बार ये उन्होंने कहा मेरे आने वाले फिल्म की फास्टाप मेरे पिछले तारे काम स से बहतरीन हैं मतलब three idiot मुन्ना वाइस तंजू फिल्म से बहतर होने वाले हैं उनकी आने वाले फिल्म की फास्टाप और उस लेकेंड हाप के लिए बहुत ही ज्यादा टाइम ले रहे हैं और अपने पर्फेक्ट टाइकर से अपने क्लाइमेक्स को लिखने के बाद या ने मैरेट करने के बाद हो मैदान में उतरने वाले कि वो जीरो की आनातेल रहेजर से गलती नहीं करने वाले कि पत्थ हाप जवर्दस बना दो और स्टाइगंड हाप एकदम बेकार हो जाए तो ऐसे में किंखान के लिए किंखान की फैंस के लिए यह बहुत बड़ी गुटनि ट्वार्ग आप किंखान की साथ आने वालें आप लोग बताएं आप लोग राजकुमार इरानी की उपर कितना विश्वास रखते हैं साथे साथ इस पिल्म की कितनी बेस अबरी से इंतजार कर रहे हैं कॉमेंट सेक्शन में अपनी राय रखे साथ साथ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए